अस्पतालों में मरीजों को नहीं मिल रहा इलाज। खबर इंदरगढ़ से निकलकर सामने आ रही है, जहां एक मरीज को इलाज के लिए लाए जाने पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र इंदरगढ़ में पदस्थ डॉक्टर ने इलाज करने से मना कर दिया और कहा कि किसी प्राइवेट डॉक्टर से इलाज करा लो, अभी मेरे पास टाइम नहीं है। बदहाल स्वास्थ्य सुविधाओं व लापरवाह स्वास्थ्य कर्मियों के कार्य व्यवहार को लेकर एक बार फिर से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र इंदरगढ़ सुर्खियों में है। अस्पताल में डॉक्टर तो हैं, लेकिन वे मरीजों का इलाज नहीं करते हैं। कह सकते हैं कि खुद ही सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र इंदरगढ़ वेंटिलेटर पर है। स्वास्थ्य केंद्र में मेडिकल ऑफिसर की गैर मौजूदगी में मरीजों को इलाज नर्सिंग ऑफिसर के भरोसे ही संचालित है। इलाज कराने आए इंदरगढ़ निवासी अंकित पाठक अपनी माता जी को लेकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र इंदरगढ़ पहुंचा तो वहां ड्यूटी पर तैनात डॉक्टर सुनील कुशवाहा उपस्थित नहीं थे। ड्यूटी पर मौजूद नर्सिंग ऑफिसर ने डॉक्टर से दूरभाष पर संपर्क कर पेशेंट का इलाज शुरू किया और इलाज के दौरान ही इंजेक्शन लगाने से मरीज की हालत बिगड़ती देख अटेंडर ने नर्सिंग ऑफिसर से डॉक्टर को हॉस्पिटल में बुलाने की गुहार लगाई, मगर डॉक्टर फिर भी हॉस्पिटल नहीं पहुंच सके तो अटेंडर स्वयं डॉक्टर के क्वार्टर पर पहुंचकर मरीज को देखने की मिन्नतें करने लगा। तब डॉक्टर सुनील कुशवाहा द्वारा अटेंडर से कहा गया कि अगर इतनी ही तेजी है तो किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाकर मरीज का इलाज करवा लो, ये सरकारी हॉस्पिटल है, यहाँ ऐसा ही इलाज होता है। अटेंडर ने अपनी मां को सही इलाज नहीं मिलने की शिकायत एक सौ इक्यासी सीएम हेल्पलाइन संबंधित लापरवाह डॉक्टर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। संवाददाता शिवरमन सिंह राठौर की रिपोर्ट।
नाम क्या है आपका भैया?
अंकित पाठक।
क्या घटना हुई आपके साथ?
घटना ये हुई कि मैं अपनी माताजी को इंदरगढ़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लेके आया। चूँकि यहाँ कोई डॉक्टर इमरजेंसी में उपलब्ध नहीं था, नर्स के द्वारा डॉक्टर से बात करके माताजी का इलाज किया गया, इंजेक्शन वगैरह दिए गए, इंजेक्शन का रिएक्शन हुआ, जिसके चलते मैंने नर्स से बोला कि डॉक्टर साहब को बुलाइए। नर्स के कॉल करने के बावजूद भी डॉक्टर साहब माताजी को देखने के लिए नहीं आए। जब मैं उनके रूम पर उन्हें बुलाने के लिए पहुंचा, डॉक्टर साहब द्वारा मेरे साथ अभद्रता का व्यवहार किया गया एवं मुझसे कहा गया कि प्राइवेट चले जाइए अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो, और यहाँ तो सरकारी अस्पताल है, यहाँ तो ऐसे ही इलाज होता है, आपको अगर इंतज़ार है तो आप करिए वरना आप जा सकती हैं।
इमरजेंसी ड्यूटी में कौन था? डॉक्टर का नाम याद है?
इमरजेंसी ड्यूटी में डॉक्टर सुनील कुशवाहा जी की ड्यूटी थी और मेरे बुलाने के बावजूद भी वो नहीं आए, ना मेरी माता जी का उन्होंने कोई इलाज किया, ना वो देखने के लिए आए।
तो जो प्राइमरी इलाज हुआ आपका वो किसने किया?
फिर मैं प्राइवेट में गया डॉक्टर अशोक सिंह के पास।
नहीं, यहाँ सरकारी में किसने किया था आपका इलाज?
अशोक सरकारी में कोई नर्स थी स्टाफ में, नर्स के द्वारा मेरी माता जी का इलाज किया गया और चूँकि उससे उनकी तबीयत में और ज़्यादा बिगाड़पन आया।
तो किसी से शिकायत की अभी तक आपने?
मैंने एक सौ इक्यासी सी एम हेल्पलाइन पर शिकायत कर दी है और मैं इनकी शिकायत कलेक्टर महोदय से भी करूँगा।